दोस्तों जिराव, हाथी, सेव और चीता जैसे कई बड़े जानवर तो आप सभी ने देखे ही होंगे और इनके बारे में आपने काफी कुछ सुना भी होगा लेकिन क्या कभी आपने ऐसे जानवरों के बारे में सुना है जिनकी लंबाई मात्र कुछ इंच में मापी जा सकती है अगर नहीं तो आपको बता दे कि दुनिया में ऐसे भी कई जानवर मौजूद हैं जो अपने बास्तविक आकार से बहुत छोटे हैं इस वीडियो में आप दुनिया के पांच ऐसे जानवरों के बारे में जानेंगे जिन्हें देखने के बार आपको अपनी आखों पर यकीन नहीं होगा तो चर्ये जानते हैं दुनिया के पांच सबसे छोटे जानवरों के बारे में बेहत ही अनोखा दिखने वाला यह जीव मेडागासकर में पाया जाता है। इनकी लंबाई सिर्फ एक इंच होती है और इनका वजन सिर्फ और सिर्फ 0.20 ग्राम तक होता है। यह गिरगिट दुनिया का सबसे छोटा रेप्टाइल जीव है जिसका नाम ब्रुकेसिया मिकरा है। यह जमीन पर पड़े पत्तों के बीच रहते हैं और चीटियों जैसे छोटे कीडों को खाते हैं। इस बंदर का साइज इंसान की एक उंगली के बरावर होता है। इस बंदर को दुनिया पिक्मी मार्मो सैट के नाम से चानती है। यह विस्व का सबसे छोटा बंदर है। यह बंदर दक्षण अमेरिका के पस्चिमी एमाजोन जंगलों में पाय जाता है। यह बंदर अपने जन्म के समय हमारी एक अंगली से भी काफी छोटा होता है। इनका साइज अधिक से अधिक 7 इंच तक होता है। और इनका वजन लगबग 100 ग्राम तक होता है। इस बंदर को पालने के लिए लोग बड़ी से बड़ी रकम देने को भी तयार रहते हैं। क्या आपको पता है मिली नाम के इस कुटे के सरीर की कुल उचाई सिर्फ 3.8 इंच है और इसका वजन मात्र 500 ग्राम है। जब इसका जन्म हुआ था तब यह इतना छोटा था कि यह एक चम्मच में भी पूरा समाजाता था। जबकि बड़ा होने के बाद यह कोट की जेब और जूते में आसानी से बैट जाता है। नमबर 4. मिनियेचर होर्स किसी भी आम घोडे की तरह इस घोडे की आप सवारी नहीं कर सकते। लेकिन हाँ छोटे बच्चे इस घोडे के साथ खेलना पहुत पसंद करते हैं। इसे मिनियेचर होर्स कहते हैं। यह सामानने घोडों से बहुत ही ज़ादा चोटा और हलका होता है। मिनियेचर होर्स का वजन मात्र 26 किलो तक होता है। जिसकी उचाई लगभग 17 इंच तक होती है। बेहद ही विचित्र नाम बाला यह चुहा दुनिया का सबसी छोटा चुहा है। यह दुनिया में सिर्फ रेगिस्तानी इलाकों में पाए जाते हैं। पूरी तरह बढ़ने के बाद भी यह चुहें केबल 4.5 cm के ही होते हैं। लेकिन इनकी पूँच इनके सरीर के मुकाबले बढ़ी होती है। जिनकी लंबाई 3 से 10 इंच तक होती है।